Hello everyone, welcome back to my channel Foodie Mom. So friends, आज की वीडियो में मैं बनाने जा रही हूँ mango panna cotta, that is mango pudding. और ये बहुत सिंपल रेसिपी है और आपको ये बहुत अच्छी लगेगी। स्पेशली समर्स हैं तो आप मैंगो कभी भी यूज़ कर सकते हैं और बहुत सारे अवेलेबल होते हैं मार्केट में, तो आप लाइए और ये जो पुडिंग है घर पे बनाइए and amaze your guest as well as your kids, क्योंकि ये बहुत सिंपल है, दिखने में ये टफ लगती है। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं दो मैंगोज़ की प्यूरी। टू मैंगोज़ को चॉप करें और मिक्सी में ग्राइंड कर ले तो आपकी मैंगो प्यूरी तैयार हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने लिया है वन टीस्पून ऑफ जेलेटिन, जिसको अगर अगर भी कहते हैं। और साथ में हम लेंगे two tablespoon of hot water, boiling water नहीं, जस्ट हॉट वाटर। और उसको हम बिग बोल में पोर कर देंगे अगर अगर जेलेटिन के साथ। और हम अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक कि ये एक स्मूथ पेस्ट फॉर्म ना कर ले। और आपको मिक्स अच्छे से करना है ताकि ग्रानुल्स जो हैं सारे जेलेटिन के वो मिक्स हो जाएं। तो देखिए जैसे कि एक ये ऐसा स्लाइमी सा पेस्ट बन जाएगा। और इसके अंदर अब हम ड्रॉप कर देंगे अपनी मैंगो प्योरे। रिमेंबर, मिक्सिंग यहाँ पर बहुत ज़रूरी है। आप चाहे तो स्पून यूज़ करें, चाहे आप विस्कर यूज़ करें, पर आपको मिक्स बहुत अच्छे से करना है। इस जो रेसिपी जो मैं आपको शेयर कर रही हूँ पैनाकोटा की, इसमें मिक्सिंग सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, अच्छे से करना है। स्पैचुला यूज़ करें, स्पून यूज़ करें, विस्कर यूज़ करें। तो ये देखिए जैसे कि अब हम मिक्स करेंगे अच्छे से, और जब हम इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे पाँच से दस मिनट तो ये थिक हो जाएगी। तो देखिए हमारी जो मैंगो प्यूरी है वो थिक हो गई है। और यहाँ पर हम छोटे वाले ग्लास ले लेंगे। ग्लास आपको ऐसे वाले लेने हैं, छोटे वाले, और एक बाउल रखिए नीचे जिससे कि ये टिल्ट हो जाएंगे। तो देखिए हमारी मैंगो जो प्यूरी है वो थिक हो गई है। अब हम about four to five tablespoon डालेंगे according to the glass size. जैसे कि मैं डाल रही हूँ ऐसे ही आपने डालना है। और इसको हम टू आवर्स के लिए अपने फ्रिज में नीचे फ्रिज वाले सेक्शन में रखेंगे। फ्रीज़र सेक्शन में नहीं रखना है इसको, फ्रिज के सेक्शन में रखना है। तो आफ्टर टू आवर्स ये हमारा थिक हो जाएगा मैंगो प्यूरी। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है milk about one and half cup, depending on the glass size. आपको ये खुद डिसाइड करना होगा कि आप कितना मिल्क लेंगे। मैंने वन एंड हाफ कप लिया है और यहाँ पर मैंने डाल दिया है वन टीस्पून ऑफ जेलेटिन। और इसको हम दोबारा से अच्छे से मिक्स करेंगे। रिमेंबर, हमें स्टीम करना है मिल्क को, बॉयल नहीं करना है। तो बहुत लो फ्लेम पर इसको रखें और अच्छे से मिक्स करना है हमने सब कुछ, जब तक जिलेटिन अच्छे से मिल्क में डिज़ोल्व ना हो जाए। और अब डाल दी है मैंने about one fourth cup of powdered sugar. Sugar की जो क्वांटिटी है वो डिपेंड करेगी कि मैंगोज़ कितने मीठे हैं। अगर आपके मैंगोज़ बहुत ज़्यादा मीठे हैं तो आप शुगर कम भी डाल सकते हैं। और अब हम शुगर को भी अच्छे से डिज़ोल्व कर लेंगे यूजिंग अ स्पैचुला, स्पून और whisker, anything that you like. और अब हम ऐड कर देंगे one teaspoon of vanilla essence और इसको भी हम अब मिक्स करेंगे अपने बाकी इंग्रेडिएंट्स के साथ।
साथ ही साथ हमने चुटकी भर नमक ले लिया है, सॉल्ट ले लिया है और मिक्स करेंगे। और अब साथ ही साथ हम डालेंगे टू सर्विंग स्पून ऑफ मलाई, दैट इज़ फ्रेश क्रीम। आप चाहें तो अमूल की फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं और घर की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से हम सब कुछ मिक्स करेंगे और आप देखेंगे कि आपका जो मिल्क वाला जो हमारा जो पुडिंग का पार्ट है वो अब जो है थिक होने लग गया है। जब आपको लगे कि ज़्यादा गर्म हो गया तो आप गैस टर्न ऑफ कर दें। हमें मिल्क को बॉईल नहीं करना, ये मैं आपको बात बार बार बोल रही हूँ। हमें जस्ट स्टीम करना है मिल्क को, that too on a low flame. तो यहाँ पर जो हमारा मैंगो पुडिंग का मैंगो वाला पार्ट है वो थिक हो चुका है। अब हम इसको कवर कर देंगे अपने मिल्क के पार्ट से। आ, आप सर्विंग स्पून यूज़ कर सकते हैं डालने के लिए, और you can use a cup also as per your liking. So milk से भरने के बाद अब हम फ्रिज में रख देंगे, in the fridge section, not in the freezer section, for about two hours and see you after that. So friends, after two hours our mango pudding is ready. Let's garnish it with some chopped mangoes. और ये देखिए कितनी टेस्टी, कितनी सुंदर ये लग रही है, और जितनी अच्छी ये दिख रही है उतना अच्छा इसका टेस्ट भी है। फ्रेंड्स, आई रियली होप आपको ये रेसिपी ज़रूर अच्छी लगेगी। आप जब बनाएं तो ज़रूर मुझे बताएं। And see, I am also having a bite, क्योंकि मैं रेजिस्ट नहीं कर पा रही because it has turned out to be so good. And ये ऐसे ही बनती है, जिलेटिन ही यूज़ करें एंड बहुत सिंपल रेसिपी है, बहुत ईजी है। एंड अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, लाइक करिए वीडियो को। अगर आप ये बनाते हैं तो आप कमेंट करिए, I will be waiting for it. और सब्सक्राइब करना ना भूलें। I will see you next time, till then take care, bye bye, happy mangoes.